कांग्रेस और जेएमएम के प्रतिनिधिमंडल ने झारखंड के मुख्य निर्वाचन अधिकारी से मुलाकात की है। इस मुलाकात में कांग्रेस और जेएमएम ने BJP के राष्ट्रीय अध्यक्ष JP Nadda के बयान की शिकायत दर्ज कराई है। महागठबंधन नेताओं का कहना है कि BJP ने मोरहाबादी मैदान में आदिवासी विश्वास रैली का आयोजन किया था। इस रैली में भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष JP Nadda शामिल हुए थे और मंच से आगामी होने वाले मांडर विधानसभा चुनाव के कैंडिडेट गंगोत्री कुजूर का नड्डा ने नाम लिया था। महागठबंधन का कहना है कि नड्डा ने लोगों से मांडर में कमल खिलेगा या नहीं जैसे सवाल पूछे थे, जो कि आदर्श आचार संहिता का खुलेआम उल्लंघन है।
देखिए देखिए पूरी तरह से जब आपका उम्मीदवार घोषित किया जा चुका है और मंच के माध्यम से वो भी भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष ने जब घोषित उम्मीदवार का नाम लिया और यह कहा कि कमल खिलेगा कि नहीं, हमने पूरे संभाषण का उनका एक पेन ड्राइव में वो भी हमने चुन निर्वाचन अधिकारी को सौंपा है। तो सबसे बड़ा ये था कि हम लोगों ने जब निर्वाचन अधिकारी से इस बात का सवाल किया कि क्या ये परमिशन लिया गया था, तो उन्होंने कहा कि नहीं, हम लोगों ने तो परमिशन नहीं दिया है। तो ये सीधे सीधे मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट का उल्लंघन है और जो करोड़ों रुपए खर्च आए हैं वो घोषित उम्मीदवार के खर्च में, चुनावी खर्च में जोड़ा जाना चाहिए। हमने अपनी कड़ी आपत्ति दर्ज की है और पूरा जो साक्ष्य है उसको भी देने का काम किया है। अब आ, मामला जो है निर्वाचन अधिकारी के संज्ञान में आ गया है। उन्होंने कहा कि हम इसको संज्ञान में लेकर के कार्रवाई करेंगे उचित। कि कमल खिलेगा कि नहीं, हमने पूरे संभाषण का उनका एक पेन ड्राइव में वो भी हमने निर्वाचन अधिकारी है और जो करोड़ों रुपए खर्च आए हैं वो घोषित उम्मीदवार के खर्च में, चुनावी खर्च में जोड़ा जा।
Jharkhand कांग्रेस प्रदेश प्रवक्ता राजीव रंजन ने BJP की रैली का खर्च गंगोत्री कुजूर के हिस्से में जोड़ने की मांग की है। रंजन ने कहा कि अगर निर्वाचन अधिकारी को रैली की सूचना नहीं दी गई थी तो ये मॉडल ऑफ कंडक्ट का उल्लंघन है। अब इस मामले में गेंद निर्वाचन आयोग के पाले में है। आने वाले वक्त में ही पता चलेगा कि निर्वाचन आयोग इस केस में क्या फैसला लेगा। पंजाब केसरी टीवी के लिए रांची से आशुतोष सिन्हा की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएँ। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।